गुड मॉर्निंग, नमस्ते, सब लोग कैसे हो? मेरा ये वीडियो बनाने का आज ये उद्देश्य है क्योंकि जब से मेरा दोस्त जो सारस है, जब से वो गया है, उसको वन विभाग की टीम ले गई है, उसी के ऊपर हम वीडियो बनाते थे। तो अभी मेरा मन नहीं करता अब किस चीज़ के लिए वीडियो बनाऊं। और आज एक सुबह सुबह जैसे सो के उठे, एक खबर आई कानपुर चिड़ियाघर से, जहाँ के डॉक्टरों ने मेरे दोस्त का डीएनए टेस्ट कराया है। एक हफ्ते पहले भेजा था शायद, तो आज उसकी रिपोर्ट आई है। तो हमने भी न्यूज़ में देखा कि न्यूज़ में ये चल रहा कि आज के बाद अब आरिफ को ये जो उनका दोस्त है सारस कभी नहीं मिलेगा। सुनने के बाद बहुत दुख हुआ। आप लोग समझते ही हो। बाकी हम कोशिश कर रहे हैं, आप लोग परेशान मत होइएगा, बस आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। हम कोशिश कर रहे हैं उसको वापस लाने की, आज़ाद कराने की। डीएनए टेस्ट रिपोर्ट में ये आया है कि वो फीमेल है, फीमेल है और फीमेल की संख्या भारत में बहुत कम है, इसलिए उसको आरिफ को नहीं दिया जाएगा। अब पता नहीं कितना सही कितना वो कैसे क्या है, अब ज़्यादा इसके बारे में हमको पता भी नहीं है, क्योंकि हमने जो न्यूज़ में देखा है वही बोल रहे हैं। यूपी तक पे एक न्यूज़ चल रही है कि इसका डीएनए टेस्ट कराया गया है मुंबई के किसी हॉस्पिटल में। डॉक्टर रजत की टीम ने इसका डीएनए टेस्ट किया है, उसमें टेस्ट में पता चला है ये फीमेल है। अब एक बात और याद आ गई, जैसे कुछ यादें होती हैं इससे जुड़ी हुई। तो फीमेल का जैसे जब वीडियो मेरे इंटरव्यू होते थे, अगर कोई लेडी रिपोर्टर आती थी जो मेरे पास आके इंटरव्यू करती थी, तो मेरा दोस्त उसको काटने दौड़ता था। तो सब लोग कहते थे कि ये जो है फीमेल है, इसको लड़कियों से जलन होती है, आरिफ के पास नहीं आने देती, इसीलिए वो काटने दौड़ती है। तो एक बात तो आज साफ़ हो गई कि वो फीमेल है, डीएनए टेस्ट में उसकी रिपोर्ट आई है। और हम यही दरख्वास्त करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे कि जो है उसको आज़ाद कर दिया जाए, क्योंकि कैद में वो बहुत परेशान है। और परेशान इसलिए है क्योंकि वो कभी कैद में रहा नहीं इस तरह से, और जिस तरह उसको बंद किया गया है, क्वारंटीन किया गया है। जब हमने पिछला वीडियो आपने देखा होगा, जब हम कानपुर गए थे चिड़ियाघर तो हमको देखते ही कैसे वो उछलने लगा था। उसको यही लगा था कि शायद अब मेरा दोस्त आ गया है, यहाँ से हमको ले जाएगा, इस कैद से हमको आज़ाद, आज़ादी मिलेगी। मगर ऐसा कुछ हुआ नहीं। जो चिड़ियाघर का प्रोटोकॉल था उसको हम फॉलो करते हुए बस जितनी देर हमको मिलने दिया गया, जैसे जैसे किया गया उतना ही हमने किया। उसके बाद फिर वहाँ से वापस चले आए। और जब हमने उसको बोला कि उड़ के दिखाओ तो उड़ के दिखा भी रहा था। जब हमने कहा उछल के दिखाओ तो उछल के भी दिखा रहा था। इसीलिए बहुत दुख हुआ सुबह सुबह ऐसी खबर सुन के कि वो अब नहीं मिल पाएगा हमको। फीमेल है, अब फीमेल है तो क्या उसको आज़ादी की नहीं ज़रूरत? उसकी भी अपनी ज़िंदगी है, वो भी आज़ाद रह सकता है। फ़िलहाल डॉक्टर लोग जो फ़ैसला लेंगे अच्छा ही लेंगे उसके हक़ में, और हम यही चाहते हैं वो जैसे भी हो जहाँ भी हो खुश रहे, और असली खुशी उसको तभी मिलेगी जब उसको आज़ाद कर दिया जाएगा। क्योंकि कोई भी इंसान हो, चाहे पक्षी हो चाहे जानवर हो, अगर उसे बंद करके कैद करके रखा जाएगा तो परेशान तो होगा ही वो। बाकी जो फैसला लेगा वन विभाग उसके हक़ में अच्छा ही लेगा। और इसीलिए कुछ दिनों से बहुत परेशान हैं, तो फिर ब्लॉग भी नहीं शूट कर पाते। अब सोचते हैं ब्लॉग में हम क्या शूट करें, क्या बताएं, कैसे क्या, वहाँ भी मिलने भी नहीं दिया जाता हमको वहाँ। अब कोशिश कर रहे हैं कि दोबारा मिलने दिया जाए हमको, बहुत ही जल्द, एक दो दिन में, तीन दिन में शायद अगर कुछ बन पाता है मिलने का तो आप लोगों को वीडियो एक बार फिर उसी तरीके से देखने को मिलेगी। और हमारी रिक्वेस्ट है, अगर मिलने दिया जाए, अब की जब मिलने दिया जाए तो उसे मेरे पास थोड़ी देर के लिए आज़ाद किया जाए, जिससे वो हमसे मिल सके अच्छी तरीके से, और आपस में हम दोनों लोग कुछ बातें कर सकें, कुछ टाइम दिया जाए हमको कि एक दूसरे को अच्छे से देख लें, समझ लें, मिल लें उससे। क्योंकि जब मैं रात में जब वापस आता था, दो तीन घंटे नहीं मिला होता उससे, तो आके मेरे कानों के पास ऐसे अपना चोंच करके कुछ कहने चाहती थी, या यही सोच रही हुई कहाँ चले गए थे, इतनी देर बाद वापस आए। अब तो एक महीने से ज़्यादा का टाइम हो गया, वो बहुत परेशान है। तो एक बार प्लीज़ उससे मिलने भी दिया जाए हमको फिर दोबारा। और डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट आई, हमने बता ही दिया फीमेल है वो। और न्यूज़ में छपा है कि अब आरिफ को कभी नहीं मिलेगा उनका दोस्त, वो अब चिड़ियाघर में ही रखा जाएगा। और वहाँ पे मेल जो है सारस से उसका पता नहीं क्या बोल, दोनों लोग को साथ रखा जाएगा कि पैसे पता नहीं क्या क्या है। तो फ़िलहाल आप लोग का सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है हमको। आप लोग ही कुछ कर सकते हो, सब लोग अगर चाहो तो आ, मिल सकता है, उसको आज़ादी दिला सकते हो। तो प्लीज़ सब लोग जो है जैसे सपोर्ट अभी तक किए हो आगे भी सपोर्ट करते रहिए। और सब लोग एक होकर जब सपोर्ट करोगे तो एक दिन ज़रूर वो आज़ाद कर दिया जाएगा, मुझे पूरा यकीन है, मुझे पूरा विश्वास है। और आज फ़िलहाल में ईद थी तो घर पे आया हुआ था, अभी जैसे सो के उठा, एक दोस्त ने हमारे फ़ोन किया कि दोस्त क्या भाई बोल लो, फ़ोन किया कि देखा आपने न्यूज़ न्यूज़ में चल रहा है कि वो अब नहीं मिलेगा आरिफ को, तो हमने देखा उसको, बहुत दुख हुआ देखकर। बाकी आप लोग समझ सकते हैं, बाकी आप लोग समझ सकते हैं। अगर तो उसको आज़ादी मिल जाए तो यही ऊपर वाले से हम तो दुआ करेंगे उसको आज़ादी मिल जाए किसी तरीके से। और आप लोग भी जैसे सपोर्ट कर रहे हैं ऐसे करते रहिए तो एक दिन ज़रूर आज़ाद हो जाएगा। बाकी अगली अपडेट जैसे भी जो होगी हम आपको तुरंत सूचित करेंगे उसका। और मेरे सारस के लिए यही बस, जो मेरा दोस्त है उसके लिए बस यही दुआ है, जहाँ भी रहे जैसे भी रहे खुश रहे। और बहुत ही जल्द हो सकता है हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि वो आज़ाद कर दिया जाए और आप लोग भी सपोर्ट करिए। तो जैसे भी होता है आगे हम को दूसरी वीडियो में दिखाते हैं। और जो लोग, एक बात और कहना चाहेंगे, जो लोग फर्जी खबर चलाते हैं, आरिफ का दोस्त मिल गया, आरिफ का दोस्त तो यहाँ मिला, आरिफ का दोस्त वहाँ मिला, तो प्लीज़ ऐसा मत कीजिए आप लोग, गलत न्यूज़ मत चलाइए। और फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में आपको और जैसी भी जानकारी होगी देंगे। सब लोग खुश रहें और ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। बस, नमस्कार।